हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। यदि आप सीटेट की परीक्षा देने वाले हैं और आपका ये फर्स्ट अटेम्प्ट है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अब देखिए, कई बारी हम जब प्रिपरेशन कर रहे होते हैं और हमारे साइड बाय साइड लाइफ में कुछ और चल रहा होता है, जैसे कि आप वर्किंग हैं या फिर आप यहाँ पे फैमिली पर्सन हैं जिसकी वजह से आप अपनी तैयारी में कम टाइम दे पा रहे हैं, तो आपको इस मैनेजमेंट को समझना होगा कि आप किस तरीके से अपने टाइम को यूटिलाइज करें, किस तरीके से सिलेबस को कवर करें, कौन सा यहाँ पे प्रैक्टिस सेट लगाएं, या फिर ये कह लीजिए कि ऑनलाइन एग्जाम का जो डर है वो अपने माइंड से किस तरीके से आप हटाएं कि यहाँ पर इस परीक्षा को आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर कर पाएँ। अब देखिए, अगर आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ये पेपर दे रहे हैं तो ज़्यादातर यहाँ पे वो कैंडिडेट होंगे जो यहाँ पे बीएड या फिर डीएलएड में अभी अपेयरिंग होंगे, क्योंकि देखिए अभी सीटेट हुआ था जस्ट आपका दिसंबर जनवरी में, उसके बाद जस्ट आपका जुलाई अगस्त में दोबारा आ गया, तो ज़्यादातर कैंडिडेट यहाँ पे अपेयरिंग कैंडिडेट है। अब देखिए, आपके कॉलेज हो गए, आपका कोर्स हो गया, या फिर आपकी जॉब के साथ आपको इतना तो टाइम नहीं मिलता कि आप एक एक लाइन बैठ के पढ़ें, और अगर आप बैठ के पढ़ना भी चाहते हैं तो आपके जो स्टडी का जो एक गैप है वो बन जाता है। अब ऐसे केस में आपको सिलेबस को कैसे कवर करना है, अगर आप यहाँ पे पेपर वन और पेपर टू दोनों पेपर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको थोड़ी सी यहाँ पे स्मार्ट लर्निंग करनी है। जैसे कि सबसे पहले तो मैं आपके साथ यही डिस्कस करूंगी कि आप सिलेबस को कैसे कवर करें और सबसे ज़्यादा आप कौन से सब्जेक्ट में स्कोर कर सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा आप स्कोर कर सकते हैं सीडीपी में। अब देखिए, सीडीपी की अच्छी बात क्या है, सीडीपी आपका यहाँ पे पेपर वन में भी आता है, पेपर टू में भी आता है, और सीडीपी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें बिना मिस्टेक के आप यहाँ पर तीस में से तीस स्कोर कर सकते हैं, और अगर आपने दो चार प्रैक्टिस सेट लगा लिए तो तीस में से तीस आपके कहीं नहीं जाएगा। अगर आपको फिर भी टफ लग रही है तो भी आप अट्ठाईस उनतीस तो इस सब्जेक्ट में ला ही सकते हैं। तो इस सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा आप फोकस करिए, क्योंकि इस सब्जेक्ट के जो क्वेश्चन हैं वो सबसे ज़्यादा डायरेक्ट आपके पूछे जाते हैं बाकी सब्जेक्ट की पैडागॉजी से कंपेयर। अब देखिए, इसके अलावा अगर आपके पास पेपर टू में यहाँ पे आपके पास साइंस है, साइंस मैथ्स या फिर आपके पास एसएसटी है, तो देखिए ये जो सब्जेक्ट है आपने अपने ग्रेजुएशन में या फिर कह लीजिए कि ट्वेल्थ लेवल तक आपने पढ़ाई है, तो आपको एसएसटी का या फिर आपको साइंस का एक बेसिक नॉलेज होता है। क्योंकि अगर देखिए आप टीचिंग लाइन में हैं, तो यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो ट्यूशन वगैरह पढ़ा रहे हैं या किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ा रहे हैं, या फिर आप स्कूल लाइन में हो, बेसिकली हम किताबों से जुड़े हुए हैं। तो ऐसे केस में आपके ये जो सब्जेक्ट है ये पहले से ही थोड़े थोड़े आपके बीस से तीस परसेंट आपके स्ट्रांग होते हैं। आपको इनकी तैयारी कैसे शुरू करनी है, आपको इनकी तैयारी प्रीवियस ईयर पेपर के प्रैक्टिस सेट आपको देखने हैं। प्रैक्टिस सेट भी कौन से, सिर्फ previous year, previous year paper देख लीजिए। प्रीवियस ईयर पेपर में आपने एक चीज़ यहाँ पे जैसे नोटिस की कि साइंस में आपका डाइजेस्टिव सिस्टम से क्वेश्चन आता ही आता है, तो डाइजेस्टिव सिस्टम आपने कर लिया। साइंस में आपको पता चल रहा है कि यहाँ पर आपके फिजिक्स के न्यूमेरिकल आ रहे हैं, तो फिजिक्स के आपने न्यूमेरिकल कर लिया। केमिस्ट्री में आपने देखा कि acid bases and salt chapter आ रहा है, तो इसमें आपने एसिड बेसिस एंड सॉल्ट और ख़ास करके इसमें इंडिकेटर पूछ लिया जाता है, जैसे कि चाइना रोज़ हो गया, टर्मरिक हो गया, इससे आपके क्वेश्चन आते हैं, आपने इंडिकेटर प्रैक्टिस कर लिए। तो इस तरीके से आपकी साइंस आपकी यहाँ पे तैयार होते रहेगी। प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट देखिए, उसमें देखिए, उससे ना आप टॉपिक पिक कीजिए। इसके अलावा अगर आपके पास सोशल साइंस यहाँ पे सब्जेक्ट है तो आपको इतना पता चल रहा है कि यहाँ पर सिविक्स में हमसे पार्लियामेंट का क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा आपने ये देख लिया कि लोकसभा राज्यसभा से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसमें कितनी सीटें हैं, इसका चुनाव किस तरीके से होता है, बाकी सारी चीज़ें आपने इस तरीके से कवर कर ली। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे भूगोल यानी कि ज्योग्राफी की बात करें तो आपको इतना पता चल रहा है कि यहाँ पे सौर मंडल सोलर सिस्टम से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इसके साथ साथ ग्लोब से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आप इस तरीके से टॉपिक पिक कर करके हर रोज आप एक से दो टॉपिक जैसे आधा आधा घंटा भी निकालेंगे तो भी आपका काम बन जाएगा। खास करके मैं ये पेपर टू के लिए बता रही हूँ। अब देखिए सबसे ज़्यादा आपको डिफिकल्टी पेपर टू में आता है क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट वाली बात आ जाती है। इसके अलावा अगर हम बाकी चीज़ों की बात करें जैसे कि पेपर वन में आपका ईवीएस, अब देखिए कहने के लिए ये एक ईवीएस आपका थर्ड टू फिफ्थ एनसीईआरटी तक अब सीमित नहीं है, आपके बहुत सारे टॉपिक आपका यहाँ से भी पूछ लिया जाता है। जैसे कि ये जो डाइजेस्टिव सिस्टम आप साइंस के लिए पढ़ेंगे वो भी आपको ईवीएस में काम आएगा। इसके अलावा जो आप यहाँ पे सोलर सिस्टम पढ़ेंगे, ग्लोब के बारे में पढ़ेंगे, वो भी आपको ईवीएस में काम आएगा। तो इस तरीके से पेपर वन की चीज़ें भी आपकी पेपर टू के साथ यहाँ पे होते चले जाएंगी। और पेपर वन में कुछ स्पेसिफिक चीज़ें हैं जो कि क्लास थर्ड टू फिफ्थ की एनसीईआरटी में मिलती हैं, बस आप वो पढ़ लीजिए। और इसमें भी आप जितने प्रैक्टिस सेट है उतने लगाइए, जैसे कि दिशा संबंधित क्वेश्चन, मैप से रिलेटेड क्वेश्चन। मैप के लिए मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूंगी, आप जैसे यूट्यूब में इंडिया के मैप को किस तरीके से याद करें, अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मैप को याद करने की ट्रिक मिलेंगी, तो मैप याद कर लीजिए। मैप से रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन ईवीएस का जरूर आता है। तो आप अपना टाइम जो है वो कम समय में लगा के आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे स्कोर करने की कोशिश करिए। देखिए बहुत सारी आप किताबें पढ़ेंगे, आपको लगेगा चीज़ें आई नहीं रही, जो पेपर में आता है आप उस तरीके से यहाँ पे तैयारी कीजिए तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। इसके अलावा अगर मैं आपके सिलेबस में एक इंपॉर्टेंट और सबसे कह लीजिए डिफ़िकल्ट एरिया की बात करूँ, डिफ़िकल्ट मैं इसलिए बोलूँगी क्योंकि अगर आप यहाँ पे कोई क्वेश्चन आपके अकॉर्डिंग सही भी होता है तो एग्जामिनर वो चीज़ गलत कर देता है, जो कि है पैडागॉजी। अब पैडागॉजी क्या है, ये शिक्षा शास्त्र है कि आप यहाँ पे स्कूल में टीचर के फॉर्म में कैसे पढ़ाएंगे। तो इसके लिए आपके पास और कोई तरीका नहीं है, इसके तो थियोरी कम से कम पढ़िए, इसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए जो कि आपके सी मोड में हुए हैं। देखिए एक एक महीने तक पेपर चलता है सीटेट का, लास्ट दो बार जो हुआ है। अगर एक एक महीने के पेपर भी अगर आप सॉल्व करके चले जाएं, वो भी एक दिन में अगर मान के चलिए बीस क्वेश्चन आपने देख लिए, सुबह स्कूल जाने से पहले, सुबह ऑफिस जाने से पहले, या फिर अगर आप फैमिली पर्सन हैं, बच्चे हैं आपके घर में, तो जब वो सो रहे हैं थोड़े थोड़े भी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे, पैडागॉजी हो जाएगी। और इसी तरीके से बाकी सब्जेक्ट भी आपको करने हैं, जैसे मैथ्स में तो प्रैक्टिस मांगा जाता है, तो इस तरीके से आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करिए और सबसे ज़्यादा फोकस आपका सीडीपी में होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे तीस में से तीस बनने चाहिए आपके, इससे कम नहीं, क्योंकि आपको अलग-अलग पास नहीं होना, आपको कुल मिला के नब्बे से सौ अंक लाने अगर ये पेपर क्वालिफाई करना है। हाँ, आपका टारगेट अगर बहुत अच्छा है तो आपको थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी। अब देखिए, जो अगर मैं प्रैक्टिस सेट की बात करूँ, प्रैक्टिस सेट कौन से सॉल्व करना है, प्रैक्टिस सेट जैसे कि मैंने कहा कि जो आपके ऑनलाइन पेपर है, ऑनलाइन पेपर ही आप यहाँ पे सॉल्व करिए, क्योंकि यहीं से आपका पेपर का पैटर्न एक तरीके से चेंज हुआ है। जो ऑफलाइन में पेपर हुए हैं वो अलग ही तरीके के थे, जो ऑनलाइन के हैं उनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो आप जो ऑनलाइन पेपर सेट है वो प्रैक्टिस करिए। इसके साथ साथ टाइम मैनेज करने के लिए देखिए, टाइम सबके लिए सेम नहीं होता, सबके लिए दिन भी सेम नहीं होता। कई बारी हम लोगों को किसी पर्टिकुलर दिन में थोड़ा ज़्यादा टाइम मिलता है, कई बार पूरे दिन भर में टाइम नहीं मिलता। तो आपको करना क्या है, आपको खुद के अकॉर्डिंग अपना टाइम मैनेज करना है और कोशिश करिए ज़्यादा ना सही आप दिन भर में यहाँ पे बीस से तीस मिनट तो आपको देने ही पड़ेंगे। अगर इतना भी नहीं दे पा रहे तो लास्ट में थोड़ी ज़्यादा मेहनत कर लीजिएगा। बस आपको क्या करना है, आपको इन इंपॉर्टेंट एरिया को कवर करते चलना है ताकि आपका सिलेबस अच्छे से कवर हो। और रही बात ऑनलाइन पेपर की, तो ये माइंड से डर हटा दीजिए, सीटेट है, ईजिली क्लियर हो जाएगा। क्योंकि अगर आप टीचिंग लाइन में हैं तो आपको पता होना चाहिए कि सीटेट आपकी लाइफ में पहला स्टेप है। सीटेट के बाद आपको कई सारे और पेपर देने हैं, जिसके बाद आपके यहाँ पे जो गवर्नमेंट जॉब है वो लगती है। तो अगर आप सीटेट से ही घबरा जाएंगे तो आपको दिक्कत होगी, तो इससे आप घबराइए मत, बस आप इस तरीके से प्रैक्टिस करते रहिए। अगर किसी कैंडिडेट का लास्ट सीटेट एक या दो नंबर से नहीं हुआ तो उनको तो डिमोटिवेट होना ही नहीं। जब आप इतने लाइन तक पहुंच सकते हो तो आप बहुत आगे भी निकल सकते हो। तो आपको ये पेपर क्लियर करके आगे आने वाले जो एग्जाम होते हैं, जैसे कि के वी हो गया, डी ट्रिपल एस बी हो गया, आपका ए ई एस हो गया, यहाँ पे एन वी एस हो गया, इसके अलावा आपके स्टेट में जो गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसीज निकलती है उन सब के लिए तैयारी करना है। I hope इस वीडियो से आप मोटिवेट हुए हों और साथ ही साथ अगर आप बिल्कुल भी टाइम मैनेज ना कर पा रहे हो तो आपको समझ में आया हो कि आपको किस तरीके से कौन सी चीज़ें को कैसे कवर करना है। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.